हलो दोस्तों वेलकम बैक अंडे डेस कम्यूनिकेशन चालेंज के 35 दिन में आपका स्वागत है तो जब कभी भी आपको डिमोटिवेशन फिल होता है हेलपलेस फिल होता है होपलेस फिल होता है या फिर ऐसा फिल होता है कि मैं लाइफ में कुछ नहीं कर पाऊंगा तब आप उस सिचिवेशन में क्या करते हो तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप डिमोटिवेशन फिल करते हो होपलेस फिल करते हो तब उस वक्त क्या करना चाहिए तो जो तरीका मैं आपको बताऊंगा वह मेरा वनदर फेवरेट है और मैं उस तरीके को यूज करता हूं जब भी मैं डिमोटिवेशन फिल करता हूं या फिर होपलेस फिल करता हूं या फिर हेलपलेस फिल करता हूं तो जब भी आपको डिमोटिवेशन फिल हो होपलेस फिल हो हेलपलेस फिल हो या फिर ऐसा लगे कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूं मेरे अंदर इतनी शक्ति नहीं इतन पर आए सबसे पहले तो जब आप पेन और पेपर पर उसको लिखेंगे तो सारा निगेटिव इमोशन बाहर निकल जाए आपसे और आप फ्री हो जाओगे उसके बाद एक दूसरे पेज में आप उन सारी चीजों को लिखें जिस से जिसके लिए आप शुकर गुजार हो जैस सबसे पहले आप इस बात को लिखें कि मैं जिन्दा हूं और आप इन बेसिक चीजों को लिखें उस पर जिन जिन चीजों के लिए शुकर गुजार है आपके पास हाथ है पैर है आखें है कान है दिमाग है तो आप जितनी भी सारी बेसिक चीजे हैं उन सब चीजों को लिखेंगे इनको लिखने के बार ट्रस्ट में अच्छा फिल करेंगे क्योंकि मैंने यह मैंसुस किया है मैं अपने एक्स्पिरियंस से यह कर सकता हूं आपको यह बता सकता मैंने आपको पिछले कई video में बताया भी है कि gratitude universe में दो powerful frequencies है एक love और दूसरा gratitude और बहुत ही पाउरफुल frequency है जब आप gratitude करते हो उपर वाले का शुक्र अदा करते हो तब आप बहुत है positive और powerful frequency छुड़ते हो जिससे आपका aura बहुत ही कमाल का और attractive हो जाता है दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं और यह वीडियो उन लोगों के साम शेयर करें जो डिमोटिवेटेड फिल करते हैं होपलेस हैं हेल्पलेस हैं ताकि उनकी भी हेल्प हो सके और ऐसी वीडियो के लिए चैनल को जरू सब्सक्राइब करें मेरे जरने को सपोर्ट करने के लिए और वीडियो को लास्त देखने के लिए थैंकियो सो मच